कि चलिए भाई शुरू करते सॉल्ट एनलिसिस का आज दूसरा लेक्चर और आज की लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं बहुत इंट्रेस्टिंग थ्योरी और इस थ्योरी के अंदर हम क्या पढ़ेंगे ज़रा देखना एक बार हम इन और्गिनिक केमेस्ट्री के अंदर जो स सॉल्ट एनलिसिस में कितने टाइप की रियक्शन्स होती है वो पढ़ने वाले हैं सॉल्ट एनलिसिस में पाच टाइप की रियक्शन्स आती है पहली रियक्शन आती है प्रेसिपिडेट रियक्शन दूसरी रियक्शन होती है आपके रेडॉक्स रियक्शन तीसरी होती है आपकी complex formation reaction और पांच भी होती है आपकी neutralization reaction तो इन अर्गनिक केमिस्टि में जल्द ली से बताएं कितने डाइब की रियक्शन है फिर्स्ट है पीपीटी रियक्शन पीपीटी रियक्शन की भी कई सारे नाम है पहला है आयन एक्सचेंज रियक्शन क्या होती है आयन एक्सचेंज रियक्शन दूसरी होती है आप किसी की डबल decomposition być तो तीन नाम हमें लिखने हैं पहला आयन एक्सचेंज रियक्शन पिपीटी रियक्शन और डबल डीकमपॉजिशन रियक्शन दूसरी रियक्शन कमिost YouTube तीसरी आईएगी थरमल decomposition चौथी आईगी आपके पास बोलो चौथी complex formation और पांच भी neutralization reaction पांच भी कौन से आईगी neutralization reaction clear तो आभी हम सबसे पहले पढ़ रहे हैं PPT reaction यह आप note कर लेना heading कर डालेंगे आप type of reaction और type of reaction लिखके पांचों का नाम लिखेंगे पांचों का नाम लिख्के पहला डिंक लिखेंगे PPD reaction यह आयन एक्षेंज reaction या double decomposition reaction, clear, पहले होगी PPT reaction, दूसरा होगा ion exchange reaction, तीसरा होगा double decomposition reaction, clear सबको आप इधर ज्यान दो, PPT reaction, क्या बताओ, PPT reaction, क्या होती है, मालो एक salt लिया मैंने A, दूसरा salt लिया मैंने B, तीसरा लिया मैंने जो product बनेगा क्या है, वो C और D, यह A, B, C और D, एक salt है, जल्ली बोलो, क्या बोलो, जल्ली बताओ, A, B, C, और D, यह क्या है, salt, क्या है, अब यहाँ पर यह क्या जा रहा है, कि A है Soluble, B है Soluble, यह राइट का मतलब क्या निकालेंगे, अब, Soluble, यह understood हो, अब देगानी कभी भी वो, और अगर क्रोस्ट दिया मैंने कहीं पर उसका मतलब है इंसौलीबं GO अगर अग्रायट लिखाक आए सौलीबल और अगर कहीं क्रोस लिखाै तो UX lunूण यह ने दिघंवलोगन राइंट लिखाय तो क्या है वह दिताओं अब मेशारीथ टेखो जब नो से रैक्षण तो हमारे दिमाग ने फिरिक्सिंदि यानि फिरिक्सिंद्क हो वहार हुए यहां HA तो इसका मतलब फीपीड रियक्शन वहान लोग आपके कड रखा यहां वाइट कलर का को इंपांट रखा ता आप वह चाहनाक ये लो गड़ा हो गया तो फीपीड रियक्शन के लाइग पीपीड से रिलेटेटेड रियक्शन देंड गयर इसके से केसिज होते ही यह समझ के प्रकेस के स्वान एसा हुआ जिस्में एक और इन सकता है जर आपमें दूवल कर नजर आएक और गया अचलीबल एसा केस यह निवल किण दिया जैसा एक ऑन दोनों में से एक जी एंसलीबल हो दोनों ही इनसलीबल हो तु है दीक अब hm और इसको Bringing रिएक्षोन या ना कहें और यह जो रियक्षन हो रहे हैं इस रियक्षन को pp t reaction हम कहें या ना कहें इसके लिए मुझे पता होना चाहिए कि यह सोलिबल है या नहीं है यह इसके लिए वो डीपी याद आईगी आपको जो मैंने बताई थी क्या वाली डीपी याद करेंगे तिक यह नोट करता जाता हूं जो जो मेरे को भी जड़त पड़ रही है आप याद करते जाएंगे उसको अच्छे से नोट देखो जितने भी क्लोराइड ब्रोमाइड और आयोडाइड सॉल्ट्स आपको पता हो वो सब सॉलिबल है सिवाए इनके यानि एजी सी यल क्या होगा इंसॉलिबल एजी बी आर क्या होगा इंसॉलिबल एजी आई क्या होगा इंसॉलिबल पी बी बी रटू क्या होगा इंसॉलिबल पी बी बी रटू क्या होगा इंसॉलिबल पी बी क्या होगा इन सॉलीबल दो क्लॉराइड प्रमाइड आयोडाइड शॉट सार इन चार को छोड़ कर यह चार आपको याद करने पढ़ाएंगे अच्छे से छोड़ करके सागी सारे सोलीबल है तो यह क्या होगा सोलीबल ओल्ट ना उपने सॉलीबल अब यह आपका इने जी बच्छांट के बता है इन इन वल। लेकिन अभी नाइटरेट की तो मुझे पता ही नहीं तो मैं नाइटरेट की लिख देता हूं है नाइट्रेट की सव्ल्विटी में होता अल आर सॉलीबल सब समय कोई लपड़ा ही नहीं यह यह भी अर्य और यह मीनकों बना दिया नहीं दिखेगा निदि कर आप नहीं देगा तो अब इस तरह की रिएक्षिन को आइडेंटीफाई करने के लिए आपको इनकी पता चल दीचिए न कि ऐसे आपको सब्सक्राइब याद करने नोट कुरें इसको करी डोसी आपको आपको याद करने आपको याद हो fiांसुरणीजर्णीब बोग ए? को गया? अब दूसरा रेको अब अब यह सॉलिबल यह इंस वाल यह इंस वाल यह इन सॉलिबल है यह अगर आप इसका मतलब क्या निकला कि पीटी रियक्शन होगी अब इसके लिए हम देखते हैं यह रियक्शन एक अब यहां पर मुझे दो कि सॉलिबल याद होगी तभी में बता पाऊंगा पहली आपकी सल्फेट की तब पाव में जयता हैं यह रिए हमगे इसके लिएे यह भाव मुझे इसकी स्थूलिबल्स भेवे झाल ने ऐसे विए आ अधर आर सोलीबल सारे सोलीबल होंगे एक्सेप्ट वेरियम लैड और इसल्वर यह क्या होंगे इंसॉलिबल दुबारो बोड़ो जो ये ये क्या होंगे इंसॉलिबल और ये स्पेरेंगलीी सॉलिबल मतलब आपका थोड़ा थोड़ा soluble होगा थोड़ा थोड़ा नहीं होगा ठीक है तो partial soluble यानि PPT partial soluble भी बना सकता है अब आई बात किसकी sulphide ही है और इन सोलिबल एक्षेप्ट है फास्टे सेकेंड और आमोनियम सलफ़ाइड है और इन सारे के सारे इन सुअलिबल ओंगे सलफ़ाइड वाले किसको छोड़के फरस्टेश इसे को लाएगा लीठियम सोडियम potassium rubidium cesium यह सारे के सारे sulphide soluble है सेकेंड है की बात करेंगे तो सेकेंड है के अंदर कौन आएगा berylium magnesium calcium strontium और barium कौन आएगा बताओ berylium magnesium calcium strontium and barium यह आएगा और ammonium sulphide यह soluble होगा ammonium sulphide soluble होगा ammonium sulphide soluble clear आप इधर देखके बताओ यह बीएस दिख रहा है तो यह बीएस आपका क्या आएगा soluble जैड़ने सफोर देखके बताओ क्या आएगा आप और और इनसॉलिबल यह तो सॉलिबल आएगा क्योंकि यहां फर्स्ट और सेकेंड है सेकेंड है सेकेंड है लेकिन बेरियम वाला क्या है इनसॉलिबल यह सारे इनसॉलिबल है यह आपका टीपीट रियक्शन होगा ठीक है और इस यह वाइट होता है पाम़वलख यह वाला टीपीटि यह भी वाइड होता है टी-पीटि आप यह डाउट नहीं लाएंगे सहके है हमें कैसे पना चलेगा अभी धीर धीरे पढ़ते जाएंगे पता होता जाएगा इन दोनों कहाला जाता है यह फोण कि कि और लिघुफेन क्या होता है लिघुफोन एक वैट पिघ्वेन्ट होता है कि यह अश्च 동 इसका नाम होता है आपका वाइट लैड कि यह भी वाइट फिग्मेंट है ना इस्के प्रॉब्लम हो गी जब इसको आपने पेंट किया तो पेंट करने पर क्या पाया पता है पेंट करने पर यह पाया कि यह जो पेंट आपने किया इस पेंट का कॉंटेक्ट जब एयर से हुआ तो एयर में था H2S और H2S से रियेक्ट करके इसने मना लिया PBS और PBS के ब्लैक प्रेसिप्टेट आना शुरू हो गए मतलब वो जो वाइट था उस पर ब्लैक स्पोर्ट्स आना शुरू हो गए तो यहां पर टू बीवी सीओ ट्री डॉट होल ट्वाइस का नाम था वाइट और इस वाइट लेड़ पास किया पनने तो यह भी वाइट पिगमेंट है कि यह नहीं कहरें वाइट पिगमेंट बाद में स्टियाइयो तो पो हो जा गया यह क्या था वाइट पिगमेंट कि अ कि टाए यह सब्सक्राइब और यह बहुत से मस्माइब इसतमाल किया जाता है और उस पेंट का नाम है फेयर अउनलिय। पर लगाते यह यह तुक रुदन इसको कर के आप जह कि आप वह बापस दीवार पर पेंट करते हैं चमक जाती है वैसी पेंट है तो इसमें टी आई यूटू होता है तो आई होप यह दो रिक्शन आपको समझ में आई होगी नोट कर लो इसको फटाफट अब आप कोडिनेशन की शीट को कर सकते हैं मैं कोडिनेशन की शीट के सॉलुशन पता है हम बोलेंगे एक exercise में 10 questions है 10 questions में कोई डाउट हो उसका screenshot खीच के भेज देना फिर अगले 10 questions में हो खी they Hub खीर फिर अगले 10 के हो सक legitimate फिर अगले 10 सी का screenshot अगले 10 सा में हो उसका screenshot clear सबको ऐसे करके आपको सारे doubt भेजने clear तो आप सब एक्सराइस स्क्रीन ऑन जलुशन देंगे हैं मैं आपके लिए क्या चरूँगा उसका सबस्केइगे सब्सक्राइट है तब आप क्या करेंगे मुझे उस कोश्चन का फोटू कीच के बेजेंगे मैं सॉलूशन बनवा के डलवा दूँगा इस तरह से शीट डिसकेस होगी अब नोट गुरॉच को तीसरा केस झाल प्लस भी एरो कि दिन अगर यह इंस ब्लें यह लाएं यह सॉलीबल और यह सॉलीबल है मुझेगे एव इनसॉलीबल है और टीए सॉलीबल ले आसे यह यह reaction होगी अब आप सोचो यह reaction होगी क्या तो देखो यह अगर इन सॉलिवल है तो इसके आयन एक्षेंज नहीं होंगे इसके साथ अगर आयन एक्षेंज नहीं होंगे तो reaction पॉसिबल नहीं है तो यह reaction नहीं हो सकती है not possible अब आई बात किसकी यार अगर इस रिएक्षेंज को कराना हो तो कब पॉसिबल हो सकती है तो यह पॉसिबल हो सकती है जब इसको एक्लिवरम पर कराया जाए यह का मतलब कर रियक्षन इधर भी जा रिये और धर्वियारी धर्वियारी मत्लब हैं हमें एसे सौल्ट लिये हैं मैं जो शायद इस पले बांको प्र collection तब तो कोई डाउट नहीं आने वाला सबज में आ जाएगा लेकिन अगर केस्पी यानिकी सॉल्विबिलिटी प्रोड़क्ट यहां पर नहीं पड़ाया गया तो फिर दिक्कत आईगी इस तरह की रियक्शन जो होती हो डिपेंड करती है केस्पी पर केस्पी ऑफ एगर जादा है कैस्पी ऑफ सी से तो रियक्शन फॉरवड जाएगी कैसे जरा देखना यह अपका केस्पी केस्पी ऑफ एक केस्पी का मतला होता है A ज़्यादा S. इससे से तो एका जो सॉलीवल पार्ट करेगा वी से रिएक्षिए करे के वो इन सॉलीबल है कि ऐसी क्या है इंसॉलिबल यानि कि केस्ट पी ओफ सी एक कम है यानि कि इनसॉलिबल होगा यानि नियुक्त दिखाई देगा तो रीक्षन आगे भाग जाएगी ना अगर यह उल्टा होता इसकी जगह आपकेस पी ओफ सी अगर ज्यादा होता और यह कम होता तो इदर वाग हो जाते हैं जैसे इसका एक्वांपल है गोईजेज मेथड होता है प्रिपरेशन आफ यह इसमें हम कैल्शम आइड्रोकसाइड लेते हैं प्लस एने टूसी उत्री लेते हैं रिएक्शन होगी तो यह बनेगा यह अब यह कि यह एक्वितरी प्लस एने वेज़ च्या पर च्याव्पनेगा यह स्यूद्री प्लस इने वेज अब यह देखो आप यह इनसोलीवल होता है यह सॉलीवल निए यह सॉलीवल होता है लेकिं यहां Pर क्या होता है कि केस्पी जो है औफ calcium hydroxide वो बहुत ज़्यादा होता है इसलिए ज्वेल्स और यह आपका केस्पी अज का सिरी कम होगा नकीडिक दिखाये रहें टैसा लिए होगा तो गोईजस मेथड़ आप से पूछेगा और आप से बोलेगा गोईजस मेथड़ किसकी प्रिप्रेशन होती है तो आप बोलोगे एनियोच की किसकी एनियोच बहुत सिंपल कॉंसेट है कोई ज्यादा कंफ्यूज मत हो अगर सिंगल एरो है तो रिक्षन पॉसिबल नहीं होती अगर इकलिवरम है तो रिक्षन पॉसिबल हो सकती है कब जब आप यह स्परेंगली सॉलिबल होगे अगर यह स्परेंगली सॉलिबल होगा तो क्या होगा? ये थोड़ा सा solubal हो जाएगा. ये solubal होगा, इसके तो कुछ आएन आएंगे, वो आएन रियक्टर हेंगे B से, और B से रियक्टर के वो कहाँ? C बना देंगे. और जो C होगा, और जो C होगा, वो C क्या गड़ेगा? PPT होगा. तो वो दिखेगा. ठीक है? तो रियक्टर आगे भाग जाएगी. तो जिसका केस पी कम होगा, रियक्टर उदर भाग जाएगी. ठीक है? एक और मेथड है जैसे, ये AGC-L वाइट है. इसमें मैंने NA3, ASO3 डाल दिया. वाइट प्रेसिटेट है. ये इनसॉलिवल है, ये सॉलिवल है. तो ये तुरंट कन्वर्ट हो जाता है. AG3, ASO3 प्लस आपका 3, NACL में. ये आपका आपका इनसॉलिवल है, ये सॉलिवल है. ये आपका येलो PPT आ जाएगा. ये ये रिएक्शन भी कब हुई जब यहाँ पर हमने क्या लिखा रहे हूँ केस्पी ऑफ AG3, ASO3, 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 ASO यलो PPT में कंवर्ट हो जाएगा तो आप देंगे यह दुबारा से बोलो क्या वाइड पीट आफ एज ल में सोडियम आर्समेट डालने पर यह वाइड पीटि और यह वाइड पीटी यह लोगों कि यह यह आपकी एक और रेक्षन कंप्लेट हुई देखो वेज़ा ठीक है तीसरा केस के बाद चौथा केस ए प्लस बी और सी प्लस डी आप से बोल रहा है यह रिंसॉलीवल क्या यह केस हो सकता है सोच आप से बहुलेगा क्या यह केस हो सकता है है कर दो और आनसर है यह नहींद त्रॉपीह था कि और इस प्रेशिप्टेटर पर आपने क्याइड कर दिया कि यह एक धर्रीक el vaccinated आपने चाएड़ कर दिया क्यों ढड़िया थी अगर आपने निस फोफिफ जोभी हृश्ब यह प्रेसिपिटी गायाव हो गया तो इसका मतलग क्या हुआ इस तो हुई है तो हुआ है तो हुआ है अरे रिएक्शन तो हुई है भाई डाली रिक्षन हुई है तभी तो फिटी गायम हुआ है रिक्षन वी है तभी तो पिपिटी गाया बोगा आया ना तो देख सकते हो आप आप अब देखो इदर यह कैसे हुई वो मैं आपको समझाता हूं यह इसका जो concept है वो पता है क्या है क्या आ रहा है क्या यह इसके साथ कैसे किया होगा पिछले वाले में भी तो यह logic था बिलकुल सही तो यहाँ पर केस अलग है वो तीसरा केस है चौठा केस है है यहाँ पर केस है कि अगर आप जो एसड यूज रहे हो यहां पर वह एसोड अगर इसके एसड से stronger है इसका यह सील मतलब इस एक एसरे और बेस से मिलकर बना सॉल्ट है इसके है एस टू सीउ intrigue करे यह हैं यह इसके सॉल्ट का जो एससे स्टोंगर है तो पहले इसे तोड़ देगा है तो तोड़ती केटाइन न लगुझे और वह करेंगा और रिए करने के बाद बनेगा वह रहाएगा ए और और साथ में अधर प्रॉड़क्त आए गा फ्रीजिट को अगर यह एससे स्ट तोड़ देगा इसे तोड़ने के बाद यह के टाइन से रियक्ट करेगा रियक्ट करके प्रोड़क्ट बनाएगा अगर यह प्रोड़क्ट सॉल्यूबल है अगर यह प्रोड़क्ट सॉल्यूबल है अगर यह प्रोड़क्ट सॉल्यूबल है तो फिर इसका मतलब यह आप कार्वोनेट में डाउट आएगा आपको तो मैं लिख रहेता हूं कार्वनेट है ओल आर इन सॉलिबल एक्षप्ट फस्टे और अपनियम कार्वनेट और फस्टे में भी अलाइट टू थी एस यह जो एस लिखा जाता इसका मतलब होता है इस परेंगली सॉलिबल एस यहां अगर है यह जाता है और जो भी एसड होते हैं वो सब सॉलिबल होते हैं अच्छड में कोई लपड़ा न सॉल्ट में दिख्कत आती है एसट कहीं भी लिखा हो सब सॉलिबल माने जाएंगे तो आपको यह डाउट नहीं आएगा कि सरी यह तो इसका क्या होगा यह यह बोला जा सकता है कि इसमें सॉलिबल है यह से लिए कर तो क्या है है क्याय छोंगर है क्या अथि का सीयो था है एच फूसी यूटरी वासे थे हैं तो यह विक है तो कि सॉॉड़ देगा तो है तो हिसी यह लटू के और अब फेली अपन ने विकल्स की बात कि ती और क्या बताया था पी इस ही लो खुश्त क्या है सॉलिबल भी यहां पर यह यह आपका विबल था यह इंस अबूस्ट रेक्शन हुई कि नहीं रिको तो कॉंसेप्ट लिगो इसका कि यूज असीड इस्टॉंगर देन असरड प्सॉल्ट यूज असेड इस ट्रोंगर थेन अस असेड उसल्ट या okay. तूद रूजरा, forn products are, form products should be soluble, form products should be soluble, form products should be soluble, form products should be soluble. आप एक एक और देखता है लेकिन उसकेस से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूं कि आपको डिक्कत नहीं आए कि मैं आपको यहां पर कुछ एसे के लिख रहा हूं जैसे हैच टू सी ओ तरी कर दो है कि यह इनके के वैल्यू है अब इसके वैल्यू को आप देख करके बताओं कि है एच्टू सी ओ त्री और यहां एसेटिक एसेड दोनों वीक एसेड होते हैं हमारे इसाप से तो लेकिन इन दोनों में कंपेर करो बाब तो कंपेर करने पर आपको पता चलेगा यह स्टॉंगर एसे इस से सेकेंड नमबर पर यहां थार्ड नमबर यहां पूर्थ नमबर पर बोरी के सिड़ाया है यह एक्जाम में आता है सवाल डारेक्ट इनका ओर पुछा जाता है और यह कई बार यूज होंगे इसलिए आपको इनकी असेडिक नेचर याद करनी है वैल्यू याद करो या मत कर सब्सक्राइब करें अब सबसे पहला सवाल है कि यह इसको तोड़ देगा हाँ तोड़ने के बाद बनाएगा यहां पर बेरियम एसिटेट लेकिन आप यहां अटक है पुछो क्यों आपको यह नहीं मालूम कि बेरियाम एसिटेट ऐसाम मैं और यहां कि लिखने हाई जो आपका क्लोराइड प्रमाइड आयोडाइड था उसमें से मैंने क्या हटा दिया लैड लैड का एस्सारे का लिए लोगा करें वर यहां देखेंगे आप तो बेरियम की बात हो रही है बेरियम यहां पर देख के बतााइड की नहीं है तो आपको पता चला यह नहीं रही है सब्सक्राइब नहीं होगा तो बोरी एसे नहीं होगा एट सबको आया ना बनो पका इस तरह की सवाल आएंगे तो वो सवाल आप कर सकते हैं कि नहीं सकते जल्दी बताओ झाल आएंगे सकते हैं कि शीक हो आएंगे सबके हीओ को आएंगे सबकां यहुड़ों कि यह हो वो सबका हैं था एस जल्सक्राइब बताएंगे दॉश्टरμसों कि थितकी हैं अ अShowक हैं कि यह नहीं होते हैं Statistics झाएंगे सबकाarnya हैं वो सबकार YOUR को झाल झाल हो गया है यह आपका चौथा के इस भी खतम अगला देखो अब आएगा एप्लस बीडि आप से बोलेगा एप्लस बीडि एरो सी प्लस दी तो बताओ जल्दी से फटावड से क्या एप्लस बीडि एडिडि एडिडि यह इंशॉलीबल यह इंशॉलीबल यह पॉसिबल है और यह इसके साथ एक्स्चेंज नहीं कर सकता दोनों ही इंशॉलीबल है लेकिन अग्र ऐस दो हो गए क्विड एडियर प्लस बीडि ए रयोग की इमलुक्र जावर्ण तो यह एक्षिन पीपीटी हो नहीं हों गी यह नौट पॉसिबल यहां लिकना रेक्शन नौट पॉसिबल झाल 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 यह आपका एक टाइप का रेक्शन समाब तुआ जिसका नम था पीपीटी रेक्शन या आएन एक्शेंज रेक्शन या डबल डीकंपोजिशन रेक्शन तीनों बोल सकते हैं तो आपका बढ़न या जाएन या इक्शेंज रेक्शन या डबल डीकंपोजिशन रेक्शन थेखेंगे अब उसके बाद अगला आता आपका जडोरत को बनाया जाता है पहना सवाल एकिसूरा एक्स्ट्रक्ट सुलूशनल इस लीए बनाया जाता है pół मैं तो इgovern को में सब्सक्रीय को बनाया जाता है तो आंसर सुन नस नपिसूरेक्स्टरक्ट solution कि इसलिए बनाया जाता है कि अगर एक्जामिनर आपको कोई इन सॉल्ट देदे कभी अगर आपको एक्जामिनर इन सॉल्ट देदे तो आप फिर उस आयन का टेस्ट नहीं लगा पाऊगे अगर इन सॉल्ट देदे तो आपको टेस्ट नहीं आएगा इसलिए आपको सोडा एक्षोll tradition बनाया जाता है ताकि अगर एक्जामिनर ने कोई इन सॉल्ट दिया हुआ हो तो वह भी सॉल्ट या definitely कर लूं तो आगर एक्जामिनर ने आपको यू देखा तो समझ जाओ निकल प्चाब कि बनाना पड़ेगा और इग्जामिन आपको पता रहा हूं तरीका कि अगर कोई सॉल्ट दिया जाय तो उसको करना कैसे यह सॉल्ट दिया तो फर्स्ट इस्टेप में सोडा एक्स्ट्रेक्ट सलूशन बनाना है अगर एनन का टेस्ट करना है क्यों कि आपको एक्जामिन पर भरोसा नहीं कर सकते कि इग्जामिन आपने सॉल्ट दिया या इन सॉल्ट ठीके तो नोट करके क्या रिखेंगे हम कि सोडा एक्स्ट्रेक्ट सॉलुशन इस वेरी उस्फूल soda extract solution is very useful when any insoluble salt, soda extract solution is very useful when any insoluble salt, soda extract solution is very useful when any insoluble salt present in a mixture, soda extract solution is very useful when any insoluble salt present in a mixture. कैसे करते हैं अब प्रिपरेशन करने के लिए सबसे पहले हमें क्या लेते हैं इस तरह से काच उसके अंदर अपन काच की बाल इसके अंदर क्या ले लिए सॉल्ट और सॉल्ट लनेके साथ उसमें डाल देते हैं एक इसका रेशो रखते हैं यह जाधा रखते हैं, फिर इसको यहाँ हीट कर लेते हैं पानी उतना ही लेना है जितना आपको रिक्वारड है, आप इससेदे रेऊさん। processor करते हैं 10 से पंदरा मिनित आपको अच्छे से से बंदना मिनिट करने के बाद में इसमें मैंने मान लिया कि सॉल्ट में एक उसने आपको आप को यह और एक उसने आपको भूष दिआ है कि यह मैंने मान लिया मैंने जान पूछ पूझ की एक Sreyupea लिए एक इंसाउड लिया एक इनसालिभल सॉट लिया घे और आपको समझ में अजाए कि अगर सोल्भल होगा तो क्या होगा तो मैंने जान बूझ करके सॉल्ट ने लिया कि इसमें इसमें जायद बिसल्टो और प्यवी तो फॉर है ये क्या है है yes all not exist अब जब आफ इसको वोई कर एंगे और येक्षिन होगी रिएक्षिन के दोराण क्या होगा कि अफिर अन शेयर करके वह ना दे आपका पीपिशी ओ प्लस साथ में जाएगा आपका है इसी तरह से भी से भी आपने हीट किया तो इस पर टूटे गए और बना देगा यहां पर भी असुट्री फ्लस अधिक अभी अभी कार्बनेट की प्यूपीटी बताए थी वह बताया था मैंने आपकार्बनेट का अबों सॉलीबिटी तो उसमें क्या कराता सारे कार्बनेट इंसालिबल ओते हैं एक सब्सक्राइब और आमोनियम कारबनेट यह इन सॉलीबल यह इंसि अपने टैस्ट्व ले लिया और इसको टाकर कि अपने क्या अगरा फिल्टर कर लिया यह सब होने के बाद जब फिल्टर करेंगे तो यहां पर यह BACO3 और PBCO3 तो PPT इसलिए उपर रहे जाएगा फिल्टर पेपर पर नीचे जो है वो कौन आएगा अब सुनना sodium sodium के सारे salt soluble होते हैं तो मैं यहां note करके लिख रहा हूँ sodium salts are soluble except sodium bicarbonate यह इस परेंग्ली सोलीबल होता है यह sodium के सॉल्टें सारे सॉलीबल होंगे यह याद करने पड़ेंगे यही learn करने पड़ेंगे यह इस सब्सक्राइब यह सब नहीं पूछ सकते आप यहां पर यह बताने लगों तो भी रह जायागा तो आप यह ना सोचे कि सरसमझ में नहीं आ रहा क्या करें यह तो आपने यह कहा किया इसको इसमें डाल लिया जैसे डाला तो सोडियम हुआ आया ना ओं आते टो फ्सक्राइब सोलीबल कोई एक्सि अड गों टून क्र sentiments यह ुछ सव नहीं थे सॉठीय सिय या सीयो- डिया भी हो गया तो दिभ़ा तीनों के डाये इसमें फ्री है इसको एव जाताने लेकर ए जौनेक के शुलिशन क्या बला जाता है इसको soda extract solution इसको क्या बलते हैं बताँ na plus sulfate और c l minus इसको बला जाता है soda extract solution soda extract solution clear अब देखो जो soluble था वो भी आगे आपका सॉलीवल फॉम में आ गया अब आप इसका टेस्ट दे सकते हो आया ना कैसे बनाया वापस से समझेंगे मैं गया लैब में जाते हैं मुझे उसने एक सॉल्ट दे दिया वो सॉल्ट से देने के बाद आप से का कि टेस्ट लगाओ अब यहां पर प्रॉब्लम है कि वह इंसॉलीवल सॉल्ट भी दे सकता था तो हो सकता है मेरा टेस्ट नहीं आता इसलिए मैंने सबसे पहले ऑफिर इसको अपने हीट किया अभी हीट करने आप रेशिओ बनेश्य ज्यादा लेना है अश्यच्छी ज्यादा लेना है कि कोई भी चीज ना वचे सोचो कि इसमें जूबी हो ना वह सब करें ने टुमी कॉल से आप देखो यहां दोई दिये थे लगालों यह पांच देदेखा फिर क्या करते हैं तो आपको ज्यादा चाहिए होता है इसलिए वानेश्टू 3 लिया जाता है तुल आया ना सिंपल आपने क्या किया हीट किया हीट करने पर रियेक्शन हुई सोल्ट में हमने मान लिया कि यह है कुछ भी ओसकता था रियक्शन जाब हो ही तो यह जो भी सोल्ट में होगा वो इससे रियक करके अपने corresponding carbonate में आएगा इस आप क्या करेंगे अपने corresponding salt में आएगा corresponding salt में आने के बाद जो carbonate बने गाव तो insolubile होगा इन और जो शोडियूम के सारे सॉलिबल होते हैं इसने ये वी सॉलिबल ये भी सॉलिबल ये अपना टेस्ट देंगे अज़न अपना टेस्ट देंगे कि अब का है आया ना आप सोडा एक्सक्олж कारूमसेरों यह पता नहीं चलेगा आपको कुछ यह यहां से भी आ रहा ही है तो आप कभी भी सोडा, सोडाँ इक्रक्स सॉलोशन से कार्बनेट का टेस्क नहीं कर सकते तो कर्मmy रहें किन्ठेक्समालब टॉडे दो समझतों है मेरी बात को ने क्या लिखाता प्रूटा में कि जितने भी अलौ एक्षर्स एक्रक्स सॉलोशन से करते Εचसेप्ट लिखा नैंके इसको के चैस अब आप खुद बताओ कि आप इससे कार्बने टेस्ट लगाना प्रिपर करोगे नहीं तो टेस्ट गलत आएगा कार्बनेट है चाहे एकजामिलर्ण सॉल्ट में कार्बनेट दिया हो चाहे नहीं दिया हो अब कार्बनेट का कैसे करते हैं डारेक्ट सॉल्ट जो होता है उससे डारेक्ट टेस्ट किया जाता है और इसी वज़े से कार्बनेट का कभी इंसॉलिबल सॉल्ट नहीं देगा वह आपको क्योंकि आप उसका डारेक्ट test करोगे carbonate के हमेशा soluble salt दिये जाते हैं टेस्ट करने के लिए यह बात आ गई आप इसमें खास बात कि इसमें carbonate हमेशा प्रेजेंट है तो आपको उस carbonate को हटाना पड़ेगा आया ना कर्वेन प्रेजेंट है की नहीं है तो उस carbonate को हटाना पड़ता है उसके लिए हम सबसे पहले नोट करके लिए कि बिफोर पर्फॉर्मिंग दा टेस्ट अफ एनायन soda extract solution must be neutralized आपको इसे neutralized करना होता है note करके लिए को बिफोर पर्फॉर्मिंग देस्ट अफ एनायन प्रफॉर्मिंग देस्ट अफ एनायन प्रफॉर्मिंग देस्ट अफ एनायन soda extract solution Soda extract solution must be neutralized, before performing the test of anion, Soda extract solution must be neutralized by suitable acid, Soda extract solution must be neutralized by suitable acid, now here is a suitable acid meaning, suitable acid meaning, meaning समझना माल लोईर्स मेरे पास है टेस्ट्यूब और इस टेस्ट्यूब के अंदर अभी CL है सलफेट है मुझे एग्जामिनर ने कहा कि सलफेट का टेस्ट लगाओ अजयान से सनना ये मैंने लिया हुआ पूरा पूरा ऐसा है ठीक है अभी मुझे कहा अब इससे टेस्ट का से लगाते पहले वो समझ़ए ये बनने के बाद इसको रख देतें साइड मेंत रख दिया साइड में रखने के बाद एक और खाली सक्वार रिटेंभा सा सबसे पहले मुझे कार्बनेट को हटाना था इसलिए तोड़ा सा असे डालूंगा फिर से ऊबाल दोगा फुरा सा एसटाल कि जब आलूंगा तो एसट डालते कार्बनेट जो वह C02 बन जाएगा CO2 बनके तुरंत boil कर दिया तो CO2 boil करने पर उड़ जाएगी इस तरह से ये पूरा का पूरा carbonate खतम हो जाएगा सवाल क्या बोला उसने suitable acid मतलब समझे इसका मतलब आपको यहाँ पर सवाल में दिमाग में है कि तो आपने एसे डाला तो एसे टूसर नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर आपने एस्टूसर डाल लिया किसको अटाने के लिए carbonate को अटाने के लिए तो आपने sulphate खुदी भेज दिया अंदर और फिर sulphate का टेस्ट लगा होगे तो positive आएगा तो examiner ने sulphate दिया या नहीं यह आपको पता नहीं चला इसका मतलब suitable acid कौन सा डालना है डिफ्रेंट जिसका टेस्ट लगा रहे हैं उससे डिफ्रेंट दुबारा समझना कैसे करते हैं टेस्ट को कि यहां से ले लिए यह इसमें तो बहुत सारे आयन से हो सकते हैं खाली टेस्ट यूब ली तोड़ा तोड़ा वापस रख दिया उसको कि यह इसके अंदर थोड़ा सा है अब आप सोचो किसका टेस्ट लगाना है जो आपने पहले सुचा में शल्फेट का लगाूंगा शल्फेट का लगाना था आपको इसमें डालना था जिससे की कार्वनेट सीयोटू बनके उड़ जाए तो आपको इतना सा के रहा है यार एच्टो इस फूर मट डालो उसके अलावा कोई और एसिट डाल दो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा अंदर एसीट डायेगा तो सल्फीट का टेस्ट बात में लगाना है तो है अगर मॉलिग वापस सब्सक्राइब यह लिया अब यह लिया तोड़ तोड़ वापस रख दिया यह लेने के बाद इसमें प्या है वापस सलफेट और शीयले अब क्या दे रहा है आपने सोचा अब सील का टेस्ट लगाता हूं तो थे लिगाता हूं आपको सूचना किसका प्रक्राइब कर रहे हो अगर आप एस्टू सपूर का टेस्ट लगाना सोरी सलफीड का टेस्ट लगाने चाहरे था तो इतना सा कहे रहा हूं तो नौट करके लिए Ito suitable acid legal anionic part of acid anionic part of acid must be differ anionic part of acid must be differ from the anion anionic part of acid must be differ from the anion must be differ from the anion that has to be detected anionic part of acid anionic part of acid must be differ from the anion that has to be detected clear एक और खास बात है नोट करके लिखना ऑक्सीडाइजिंग एसीड ऑक्सीडाइजिंग एसीड शुड नॉट भी यूज नहीं करना क्यों कि अगर कोई अगर कोई अच्ट वह वह तो वह सलफाइड जो होगा उसको सलफर में ले जाएगा समझना ध्यान से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अगर होते हैं तो वह सलफाइड को सलफर में सलफाइड को सलफीट में ले जाते हैं सब्सक्रों यहां पर एक्जामिलर ने आप से कहा कि सलफीट का पता लगा हो अब आप अशिड डाल रहे हैं आपने अशिड डाल दिया कोई और आपकी किसमत कितनी खराब कि एग्जामिलर ने इसलफाइड नहीं दिया उसने आपको क्या दिया था इसलफाइड आपको टेस्ट आएगा नहीं सलफाइड का क्यों किते क्या फ्रस्ट कर दिया और किसा कर दिया हो अशिन के और आपने वे इसलुफाइड है यह और आपका टेस्ट गलत है लिए ना कि इसलिए सुड़ा स्यूशन में रिट्रलाइड करने के लिए जनरल एक नॉन औक्सिडाइड ऑसग न्रॉन inc यूज किया जाता है बहुत जादा तो निट्राइस करने के लिए सबसे ज्यादा किस इसेड का यूज करते हैं हम एसेटिक एसेड लेकिन जब एसीटेट कट ता मत करना अब चलिफिए नोट करके लिखना कि complete वा सुड़क्स एक सुलूशन